ओम नमा शिवाय, हर हर महादेव दोस्तों स्वागत है, आप सभी का आपके अपने चैनल एस्ट्रो सच पर रोज रात में करो पतनी के साथ एक काम सफलता अवश्य मिलेगी, आपको माला माल होने से कोई भी नहीं रोक सकेगा, इसी के साथ इस वीडियो में हम जानेगे, ऐसे पांच कामों के बारे में जो आपको रहा, रात के समय कभी भी नहीं करने चाहिए, वरना ऐसे घरों से माल लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती है, तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, दोस्तों सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में ज दरूर लिखें, हर हर महादेव, राधे राधे दोस्तों, हमारे दिन की शुरुवात सूर्य उदय और शाम की शुरुवात, सूर्यास्त उसे होती है, सूर्य उदय और सूर्यास्त को दिन और रात का संदि समय माना जाता है, इसलिए शास्त्रों में इस समय को काफी महत्व पूर्ण माना गया है। इसके बारे में, दोस्तों, महिलाएं अगर चाहिए तो घर को नर्क बना सकती है। पूर्ण माना गया है तो चलिए जान लेते हैं। कौन से हैं वो काम और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा वह गुप्त काम है जो रात के समय पतनी के साथ पती को जरूर करना चाहिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर ले। दोस्तों, नमबर एक, बहुत से लोग समय की कमी या कपड़े के रंग उतर जाने के डर से कपड़ों को रात में बाहर फैला देते हैं, मगर यह एक तरह का वास्तुदोश है, माना जाता है कि रात के समय नकारात्मक शक्तियां हवा में विचरन करती हैं और उनके असर से आ अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है, इससे घर में दरिद्रता सकती है, इसी लिए रात में ही बरतन साफ करके सोना चाहिए, जूटे बरतन नहीं छोड़नी चाहिए नमबर दो, कई लोग रात को सोते समय जूते चपल बेड़ के नीचे और सिरहाने की तरफ रख देते हैं, जबकि यह बिलकुल गलत है, ऐसा करने से घर में अशान्ती पैदा हो सकती है, साथ ही दिमागी तनाव भी हो सकता है, बहुत से लोगों की आदत होती है कि उन्हें अंधेरे में ही नींद आती है, मगर वास्तु शास्त्र के अनुसार एकदम अंधेरे कमरे में नहीं सोना चाहिए, हल्की सी रौष्णी, आप जरूर करें, इस सकारात्मक्ता बनी रहती है, या इसकी जगह पर आप कमरे में देसी घी का दीपक जला कर भी सोच सकते हैं, इस नमबर तीन दोश नहीं लगेगा रात को सोते समय सिर या पैर दर्वाजे की और न करें दर्वाजे की और पैर या सिर करके सोने से मृत्यू का भय बनता है नमबर चार घर में मा लक्ष्मी जी की कृपा बनाए रखने के लिए घर का वास्तु मुक्त होना ही काफी नहीं है बलकि घर में नियमित रूप से कुछ बातों को ध्यान में रखकर भी मा लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है कहते हैं घर में लक्ष्मी मा का वास तभी होता है जब घर में साफ सफाई हो सूर्योदय के बाद सुभह सभी अपने घरों में साफ सफाई आदी करते हैं लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार शाम के समय खास तोर से सूर्यास्त के बाद घर में जाडू लगाना बिलकुल भी शुब नहीं माना जाता वास्तुशास्त्र के अनुसार सुभे के समय घर में जाडू लगाना श्रेष्ठ माना जाता है। लेकिन इसी कारण मजबूरी में आपको ऐसा करना पड़े तो इस बात का ध्यान रखें कि घर के कच्रे को रात में ही बाहर न फेंके। अगले दिन सुभे साफ सफाई करने के बाद ही के इतना ही नहीं, वास्तु के अनुसार जाडू रखने का भी सही तरीका और दिशा होती है। वास्तु शास्त्र के अनुसार घर की जाडू को हमेशा सफेद रंग के धागे से बांध कर रखना चाहिए। ध्यान रहे इसकी सीख, यहां बहाना, पहली हो इससे धन की हानी होती है। वास्तु के अनुसार पैसों की तरह जाडू को भी छिपा कर रखना चाहिए। घर में जाडू को छिपा कर रखने से लाब होता है। इससे घर में दरिद्रता नहीं आती। और मा लक्ष्मी का वास बना रहता है। जाडू को हमेशा लिटा कर रखना चाहिए। इससे कभी भी घर में आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। जाडू को रखने की सही दिशा दक्षिन दिशा है। ऐसा करने से घर में खुशियां बनी रहती हैं और दरिद्रता नहीं आती। रात के समय जाडू को घर के बाहर मुख्य प्रवेश द्वार पर रखना बेहद ही लाभकारी माना जाता है। इससे आप मुख्य द्वार पर अंदर की ओर रखें। और सुबह सुबह सबसे पहले मुख्य द्वार पर ही जाडू लगानी चाहिए। कहते हैं, रात के समय ऐसी जगहों पर जाडू रखने से नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती। खाना खाने की जगह पर भी जाडू को नहीं रखना चाहिए। खाने की जगह पर माँ अन्पूर्णा का वास होता है, ऐसी जगह पर जाडू रखने से परिवार के सदस्यों का स्वास्थे खराब होने लगता है, चलिए, अब जानते हैं पांचवा काम, जो आपको रात के समय नहीं करना चाहिए, आपके घर में आंगन में तुलसी का पौ शक्ष्मी नाराज होती है और घर से सुख सम्रिधि दूर हो जाती है, जिससे समय सूर्य अस्थ हो रहा हो, उस समय व्यक्ति को कभी भी सोना नहीं चाहिए और नहीं भोजन करना चाहिए, इससे न सिर्फ धनहानी होती है, बलकि स्वास्थ्य संबंधित परिशानियां भी ह कभी भी अपने बालों को न काटें और नहीं शेप करवाएं, कई लोग सूर्य अस्थ के बाद बाल कटवा लेते हैं या फिर से कर लेते हैं, ऐसा करने से जीवन पर नकारात्मक असर होता है और धनहानी भी होती है, इसी के साथ रात के समय आपको कभी भी नाखून नहीं क वरना नाखून काटने वाले व्यक्ति पर नकारात्मक प्रभाव पढ़ता है दोस्तों, ये तो थे वो काम जो रात के समय नहीं करनी चाहिए। ये काम आप रात में जरूर करें। अगर आप भी चानक्य द्वारा बताए गए इस कारे को रात में अपनी पत्नी के साथ करते हैं, तो आप भी बहुत ही जल्द पैसे वाले व्यक्ति बन जाएंगे। महिलाओं की पूजा भी की जाती है। अगर पती-पत्नी में कोई मत भेद भी हो, तो रात में सब घिले शिक्वे दूर करें। अपने रिष्टे को आगे बढ़ाएं और अपने रिष्टे को और भी मजबूत बनाएं। ऐसे लोगों पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। जिन घरों में पती-पत्नी रात को सोते समय आपस में प्रेम करते हैं, तो ऐसा घर स्वर्क के समान माना जाता है और ऐसे घरों को अमीर बनने से कोई भी नहीं रोग सकता। लेकिन याद रहे आचार्य चानक्य जी कहते हैं कि बेडरूम में बिताये गए पलों को किसी दू जार्य चानक्य जी कहते हैं कि जब पती-पत्नी में प्रेम बढ़ता है तो घर में संपन्नता अपने आप खिंची चली आती है, व्यक्ति धन दौलत से माला माल हो जाता है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मीद करते हैं, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो तो अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेर अवश्य करें